जय माता दी मित्रों, अभी हाल ही के दिनों में सूर्य ग्रहण पड़ा था और चंद्र ग्रहण भी कल था। तो आप ये सोच रहे होंगे कि ग्रहण में हमने बिना गुरु के मंत्र सिद्ध कर लिए हैं यूट्यूब पर देख देख करके, तो अब हम क्या करें, अब मंत्रों के जप के बाद आगे क्या होगा, किस प्रकार से होगा, इसी विषय पर हम करते हैं चर्चा। जय मोड़ेश्वरी, बोल बम।
नमोस्तुते महामाये मातंगी मोड़ेश्वरी, सर्व कष्ट हरे देवी भक्ति मुक्ति प्रदायिनी। धर्मारण्ये स्थिता देवी हृदयारण्ये संस्थिता, रक्ष रक्ष महादेवी मोड़ कुलोद्धारिणी। धर्मारण्ये तीर्थस्थाने संस्थिता भवतारिणी, दुष्ट कर्णाट की धाता श्यामला रूप धारिणी। मोड़ जनहा वंदिता मातंगी मोड़ कुले कृपा करे, सिद्धि बुद्धि प्रदे देवी अष्टादश भुज धारिणी।
मित्रों, जिनके गुरु नहीं हैं उन्होंने भी यूट्यूब पर देखा कि सूर्य ग्रहण में, चंद्र ग्रहण में मंत्र सिद्ध हो जाते हैं। साल भर आप जितनी मेहनत करते हैं उतना आपको इन एक दो घंटों के समय में आपके मंत्रों को जागृति मिल जाती है। अल्प समय में आप मंत्रों को सिद्ध कर लेते हैं। मैंने ग्रहण के पहले इन विषयों पर वीडियो नहीं बनाए। क्यों नहीं बनाए? क्योंकि जो इस बारे में जानते हैं, जिनके पास गुरु हैं, जिनके पास भक्ताई की ट्रेनिंग है, वे सभी तो अपना अपना काम अपने हिसाब से कर ही लेते हैं। परंतु जो नए लोग हैं वे बिना गुरु के कोई मंत्र को कर ले या किसी चीज को कर ले या किसी भी यूट्यूबर को अपना गुरु मान करके, उसके सानिध्य को मान करके अपनी अगाध भक्ति और श्रद्धा के माध्यम से इस कार्य को कर ले, परंतु आगे उसको कोई समाधान न मिले, तब इस स्थिति का जिम्मेदार कौन? मैं तो कदापि नहीं होना चाहता, इसीलिए मैंने इस प्रकार के वीडियो पहले नहीं बनाए। परंतु ऐसे साधक होंगे, ऐसे भगत होंगे जो नए नए हैं, परंतु उनको कोई अप्रूवल नहीं मिला, उनको कोई मान्यता नहीं मिली, अर्थात उनके पास गुरु नहीं है, जो एक मुहर के समान होते हैं, एक अथॉरिटी के समान होते हैं, एक ऐसी संस्था होता है गुरु स्वयं अपने आप में जो आपके इस कर्म को अप्रूवल देता है और आप एक भगत हैं या आप एक कर्म को करने के लिए योग्य हैं, इस बात को सुनिश्चित करता है। वह आपकी कमियों को दूर करता है, आपकी योग्यताओं को निखारता है, आपके अंदर छुपी हुई विशेषताओं को बाहर लाता है और आपको उस तरह के माध्यम में या उस प्रकार के मार्ग में आगे बढ़ाता है। ठीक उसी प्रकार जैसे आप एक स्कूल में शिक्षा ग्रहण करते हैं। गुरु शिष्य परंपरा में तो शुरू से ही ये सब चीज़ थी, परंतु आजकल आधुनिक शिक्षा में ये सब चीज़ें लुप्त होती जा रही हैं, इसलिए हम यूट्यूब जैसी संस्थाओं में भगताई सीखने आ रहे हैं या उसमें रुचि ले रहे हैं। परंतु क्या हम एक सही कार्य कर रहे हैं? नहीं। हम यहाँ से विशेष ज्ञान, विशेष उपलब्धियों को तो सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, हम एक अपना बेस तो बना सकते हैं, हम एक बेस यानी कि अपना आधार बना सकते हैं कि किस प्रकार से क्या चीज़ की जाती है, क्या क्या चीज़ें होती हैं, हम उसमें अपनी रुचि को जगा सकते हैं। परंतु जब तक हमारे पास प्रत्यक्ष कोई संस्था ना हो अथवा गुरु ना हो, हम उस ज्ञान को अधिकृत रूप से सही तरीके से ग्रहण नहीं कर पाते। इसीलिए सबसे पहले इस ग्रहण शब्द का अर्थ आप जानना नहीं चाहेंगे कि ग्रहण होता क्या है। देखिए, सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो, यानी कि सूर्य के समय या चंद्र के समय जब वो एक विशेष स्थिति में हो, तब हम उससे कुछ ग्राह्य कर लें या अर्थात ग्रहण कर लें, तब ऐसी स्थिति को ग्रहण काल हमें मानना चाहिए, ना कि उस स्थिति को जिस स्थिति में सौरमंडली घटना हो रही हो अथवा पौराणिक कथाओं के अनुसार सूर्य और राहु के द्वारा चंद्र और सूर्य को ग्रसित किया जाना हो। हमें उस ग्रसित अवस्था या सौरमंडलीय अवस्था की बात नहीं कर रहे, हम उस अवस्था की बात कर रहे हैं जब सारे विश्व का ध्यान उस चीज, उस बात की ओर ध्यान आकर्षण में होता है, उस बात की ओर आकर्षण में होता है, उस बात की ओर इंगित होता है कि सिर्फ एक ही जगह लगे हुए हैं, तब एक सामूहिक ऊर्जा का जो संचार होता है वो एक विशेष रूप से होता है, जो इन दोनों ग्रहण काल के समय में होता है। इस समय में सभी देवीय शक्तियां, सभी भगत, सभी गुरु, सभी इसी ओर अग्रसित होते हैं। और जो लोग कभी कभार साधना आदि करते हैं, यूट्यूब आदि के माध्यम से जब इस बारे में सुनते हैं, तब वह भी अपनी योग्यता के अनुसार अपनी पूरी ऊर्जा इस ओर लगा देते हैं। जिस ओर सभी लोगों की ऊर्जा सामूहिक रूप से इंगित हो, उस समय और उस काल में ऊर्जा का भयंकर और बहुत अधिक भंडारण हो जाता है, जो सभी में थोड़ा-थोड़ा व्याप्त होने लगता है। तब जिसके मस्तिष्क में उस ओर जितना ध्यान होगा या उस ऊर्जा को ग्रहण करने के लिए जितना वो अग्रेषित और मैं कहूँ कि उस ओर जितना ध्यानाकर्षित होगा, उसके अंदर उस ऊर्जा का भंडारण उतना अधिक होगा। इसीलिए हमें ऐसे सामूहिक पूजा काल में, ऐसे सामूहिक कर्म में, ऐसे त्योहारों के समय, ऐसे ग्रहण काल आदि में हमें अवश्य ही यह सब कर्म करने चाहिए, ताकि हमारी ऊर्जा का भंडारण भी उस काल में, उस समय में अधिक से अधिक हो और हम अधिक से अधिक ऊर्जा का संचरण कर पाएं। दूसरी बात कि ग्रहण का अर्थ ये हुआ कि हम उस चीज़ को ग्रहण कर रहे हैं, प्राप्त कर रहे हैं। तो हम क्या कर रहे हैं इस काल में? हम एक ऊर्जाओं के भंडारण को अपने अंदर ग्रहण करने की क्रिया कर रहे हैं, मंत्र जाप के माध्यम से, स्तोत्र पाठ के माध्यम से, या कोई ऐसी विधि के माध्यम से जो हम लगातार नित्य अधिक से अधिक करते जाएं, जिसके आवर्ती बार-बार हो।
जिसका पुरस्चरण जिसको हम कहते हैं कि एक बार करने के बाद जब आवर्ती दोबारा दोहराई जाती तो उसे पुरस्चरण कहते हैं, यानी कि एक ही चीज में क्या first version, second version, third version हम लाते रहे, लाते रहे, लाते रहे। तो ये जितना बार बार होता है उतना हमारे अंदर जितना ग्रहण हम करते हैं, जितना हम उसको प्राप्त करते हैं, उतना ही हमें फायदा होता है। तो जिन लोगों के गुरु नहीं हैं उन्होंने अगर कहीं से देख करके किन्हीं मंत्रों को सिद्ध करने की कोशिश की है तो वे बहुत अच्छा कार्य किया है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। परंतु हमें किस तरह के मंत्रों को करना है पहले तो ये जान लीजिए। हमें शुद्ध सात्विक ऐसे मंत्रों का आह्वान करना चाहिए या ध्यान स्मरण करना चाहिए जिसमें कि सभी लोग कर सकते हों, उसमें कोई गुण दोष ना हो, उसमें सिर्फ और सिर्फ आध्यात्मिक उन्नति हो। ऐसे सामान्य मंत्रों का, नाम मंत्रों का हमें जप करना चाहिए। जिन मंत्रों की विधि हमें नहीं आती उन मंत्रों की ओर हमें नहीं जाना चाहिए। तीसरी बात, बिना गुरु के किसी विधि वाले मंत्रों की ओर तो हमें बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। अब बात आती है कि आपने जो भी नाम मंत्र जपे, चाहे आपने ओम नमः शिवाय, ओम रामाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते रुद्राय ही क्यों न पढ़ा हो, और आपने गायत्री मंत्र ही क्यों न पढ़ा हो, तब आपको ऐसे समय में इनकी आपने जितनी बार आवर्ती की है या जितना पुरस्चरण किया है या जितने भी ग्रहण काल, व्रत त्योहार आदि समय में इनका जप किया है, इस मंत्र को आपको करना क्या है, आपको जब तक इन्हें सिद्ध करते चले जा रहे हैं, सिद्ध करते चले जा रहे हैं, ये जागृत तो हो गए हैं, तब आपको क्या करना चाहिए, आपको करना ये चाहिए कि आपको किसी व्यक्ति को गुरु अवश्य बना लेना चाहिए, उसकी शरण में जाना चाहिए। तब आपको ये गुरु कैसे मिलेंगे? तब आपको गुरु मिलेंगे इस प्रकार कि आप इन्हीं मंत्र के देवताओं जिनको आपने जागृत किया है, किसी एक मंत्र को पकड़ लें जिन्हें आप इष्ट मानते हैं, उन्हीं के मंत्र को जपते रहें, उन्हीं से निवेदन करें कि आप मुझे अति शीघ्र, शीघ्रता शीघ्र गुरु के चरणों की सेवा दें। मैं गुरु के चरणों की सेवा का प्यासा हूँ, मुझे उनकी ही सेवा करनी है, उन्हीं से आशीर्वाद लेना है। आपकी कृपा से मुझे यथाशीघ्र गुरु मंत्र की प्राप्ति हो, गुरु आशीर्वाद की प्राप्ति हो, गुरु के द्वारा बताए गए सदमार्ग की प्राप्ति हो, ताकि मैं आपकी सेवा और अनन्य भक्ति से कर सकूं, आपकी सेवा निरंतर और अखंड रूप से कर सकूं, जन्म जन्मांतर तक कर सकूं। आपकी कृपा मुझ पर बनी रहे। इस प्रकार का जब हम उनसे निवेदन करते हैं तब वे हमें अवश्य ही उस मंत्र के प्रभाव से खिंचे हुए हमारे पास आते हैं और हमारी प्यास, हमारी तड़प को वे समझते हैं और हमें गुरु चरणों की सेवा अवश्य प्रदान करते हैं। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि बिना गुरु के किए गए जप निरर्थक तब नहीं होंगे जब आप उनसे ही अपनी गुरु प्राप्ति के लिए निवेदन और अपना आत्मसमर्पण तब कर देंगे, तब आपको गुरु अवश्य मिलेंगे। लेकिन गुरु के लिए निवेदन कर देने मात्र से काम नहीं होगा।
आपको क्या करना है? आपको उसके लिए प्रयास भी करना है। आपको जहाँ तहाँ चमत्कारिक गुरुओं के पास ना भटकते हुए, ऐसे शुद्ध सात्विक रीति से दरबार चलते हुए जहाँ आपको दिखाई देते हैं कि जहाँ कम से कम भीड़ हो, जहाँ कम से कम लोग आते हों, परंतु उनके काम होते हों, आप वहाँ जा कर के देखें, अपने इष्ट का स्मरण करो, उनसे पूछें कि क्या ये मेरे लिए उपयुक्त गुरु हैं, वहाँ उन गुरु का कैसा, वहाँ गद्दी पर बैठे हुए व्यक्ति का किस प्रकार का है, वे चौकी लगाते हों ना लगाते हों, परंतु वे भगताई का ज्ञान रखते हों, तब आप उनको गुरु बना सकते हैं। आप किस तरह के घर में विचार रखते हैं, शुद्ध सात्विक विचार रखते हैं या तामसिक विचार रखते हैं या उस तरह की पूजा करते हैं, तब क्या वे गादी पर बैठे हुए व्यक्ति किस तरह के पूजा पद्धति को अपनाते हैं, थोड़ा आप जानकारी लें। उस प्रकार से आप फिर जो आपको लगता है कि आपके पंथ, आपके विचार, आपकी दैनिक पूजा के हिसाब से चलते हैं, यानी कि सात्विक या तामसिक रीति से चलते हैं, आप उस तरह के भगत से निवेदन कर सकते हैं कि मैं आपको गुरु धारण करना चाहता हूँ। शायद वे आपकी परीक्षा लें और आपको स्वीकार भी कर लें। जय मोड़ेश्वरी, बोल भव।
ॐ मणिक्यमिणावपलालयन्तीं मदालसां मञ्जुलवाग्विलासां महेन्द्रनीलं द्युतिकोमलाङ्गीं मतं कन्या मनसा स्मरामि।